накई श्लाम लेकुम आज हम बनाईगी केक बनाने के लिए पहले दो अंडे ले ले 9 चीनी मेंमेरे पास है 100 गар Arena इसको मिक्स करेंगे अब चीननी और जर्दी मिक्स हो गई है अब इसमें डालेंगे तूर अब ये बरतन निकले हैं ऐसे ये प्रास्टिक का मेरे पास काप है इसमें आटा नापना हो जो चीज भी नापनी हो उपर लिखा हुआ नाप सकते हैं इसमें 115 ग्राम ये आदा पाउ है यहां तक अब यह पाऊ है आधा लिटर है अगे यह 3 अगे लिटर बनता है यह मेरे पास आधा पाऊ दूदह यह डाल देंगे क्यों आधा पाऊ 125 का होता है आधा पाऊ हमने लेना 115 आधा पाऊ से थोड़ा सा का मिक्स करेंगे कि आप इसको मिक्स का लिए और दालेंगे तीन चार टेबल स्पून तेल आसान काम करेंगे डाप प्रहिए लिखान से चार टेबल सपून तेल जाल रगया अब इसको मिक्स करेंगे हमारे पास यह पैकट बने होते हैं यह वैसे देखने में 10 गिराम है और टेबल सपून बनता है आप इतना बनाएं अगर एक पार पैकट नहीं है आप टेबल सपून भारकर डाल दें अब इसको मिक्स करेंगे अब यह मिक्स हो गया इसको ज्यादा नहीं मिक्स करना सिरफ इसको ज्यादा चलाना नहीं चमचा मिक्स सिरफ मिक्स करना निक्स हो गया अब इसको सैट पर करते हैं यह अपनी अंडों की सफैदी ले लेते चुटकी बार नमक डालेंगे अब इसको मैं बीटर से बीट करूंगे इसको बीटर से बीट नहीं किया कि इसको ज्यादा बीट नहीं करना इसको ज्यादा बीट करना है यह बीटर से करूंगे अब इसको मैंने अच्छी तरह बीट कर लिया अब इसको यह जब अच्छी तरह बीट हो जाए इसके अंदर मिक्स कर देते हैं और इसको मिला लेते हैं मिक्स होगा साइट पिकाते हैं अब में बर्तम को तेल लगा लिए इसमें डाल देते हैं अब इसको मैं अमन में बनाओंगी अगर किसके पास अमन नहोता आप इसको पतीले में बना सकते हैं पतीले को पहले गरम कर लें फिर हलकी आच पे इसको नीचे कोई कटोरी रखकर कोई सस्टेंट रखकर जैसे कि इस तरह की कटोरी हो ऐसे ऐसे पतीले में उसकी उपर ऐसे र उसके उपर कुछी बरतन में डालके रखनें हलकी आच पर पतीले में त्यार हो जाता है अब मैं आवन में रखूँगी जी केक त्यार हो गया केक को काड़ लेते हैं आप इसको रख लेते हैं बहुत अच्छा त्यार हुए लुखे नरम राई करना अल्ला करा आपको पसंद आए इसी के साथ इजाज़त चाहोगी अल्ला अफेश